सो भाई Honda लॉन्च करने जा रहा है 19 तारीख को अपनी Honda NX200। आ, देखने में जैसा आ रहा है कि ये 200 सीसी के मार्क पे आएगी, यानी कि 184 सीसी की hornet 2.0 का इंजन होगा। तो लगभग ये 200 सीसी की बाइक के साथ कम्पीट करेगी। मतलब इसका जो डायरेक्ट कंपटीशन है वो है हीरो एक्सपल्स 200T। जी हाँ, ये ट्रैवलिंग वाली गाड़ी है, मतलब टूरिंग वाली गाड़ी है, तो ये ज़्यादा ऑफ रोड ओरिएंटेड नहीं है, क्योंकि उन्होंने टीजर में ही बता दिया कि ये अलॉय व्हील्स के साथ आने वाली है। तो चलिए इस वीडियो में और उसके ऊपर बात करते हैं। तो अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो आपको मेरा इंट्रोडक्शन दे दूँ। मेरा नाम है दिनेश पटले और आप देख रहे हैं Dinesh-Lifestyle चैनल। तो अगर आप लोग भी मेरी तरह मोटरसाइकिल के लिए थोड़े से पागल हैं तो आप लोग इस चैनल पे वो सारी चीज़ें देखेंगे। मैं ट्रैवलिंग करता हूँ, मोटरसाइकिल ट्रैवलिंग करता हूँ और अननोन अननोन जगह पे जा कर के चीज़ों को एक्सप्लोर करता हूँ। तो अगर आप लोगों को भी ऐसे कंटेंट पसंद आते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं बात करता हूँ NX200 के बारे में। तो Honda की तरफ से आ रही है NX200 और काफ़ी अच्छी लग रही है देखने पे। मैं बात करूँ तो hornet 2.0 का इंजन शेयर कर रही है, इसका मतलब पावर और परफॉर्मेंस ठीक ठाक होने वाला है। Honda की गाड़ियों की एक अच्छी बात होती है कि हमेशा उनका जो इनिशियल पिकअप होता है, जो सिटी के लिए जो पिकअप चाहिए वो काफ़ी अच्छा होता है। तो मैंने Honda की गाड़ियाँ ओन की है। सो अगर आप लोग हमारे चैनल के वीडियोस देखेंगे तो आपको पता ही होगा कि हमारे पास Honda यूनिकॉर्न है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना टूरिंग के लिए NX200 ली जाए। तो मैं वेट कर रहा हूँ लॉन्च का। अगर लॉन्च में मुझे सब कुछ अच्छा लगेगा तो देखते हैं, शायद हमें बाइक को बुक करेंगे और देखते हैं कैसा क्या इसका डिलीवरी का स्टेटस होगा। तो अगर आप लोग इस बाइक से और वीडियोस चाहते हैं या फिर इस बाइक के ऊपर अगर आप लोग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे, because मेरे डिसीजन लेने में थोड़ा सा ईजी हो जाएगा कि मैं यूनिकॉर्न पे ही ट्रैवलिंग करूँ या फिर मैं NX200 पे टूरिंग करूँ। थोड़े लंबे टूरिंग की मैं बात कर रहा हूँ, छोटी टूरिंग की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। जैसे कि हो गया, समझ लीजिए पूरा इंडिया टूरिंग की मैं बात कर रहा हूँ। मेरे पास इंटरसेप्टर भी है, लेकिन इंटरसेप्टर ट्यूबलेस टायर ना होने की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रही है मुझे और हैवी है। ऊपर से रॉयल एनफील्ड की इश्यूज़ मुझे थोड़े ज़्यादा आ रहे हैं, क्वालिटी इश्यूज़ ज़्यादा है और मैं बार बार वो मैकेनिक के पास जाना पसंद नहीं करता। तो मैं सोच रहा हूँ एक Honda की गाड़ी ली जाए जो रिलायबल, मतलब हैजल फ्री गाड़ी हो और जो बढ़िया माइलेज दे, because अभी तो आपको तो पता ही है पेट्रोल कितना ज़्यादा बढ़ गया है, तो माइलेज होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वही सोच रहा हूँ मैं भी कि NX200 ले ली जाए क्या। तो आप लोगों का क्या सजेशन होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं इसमें पावर वगैरह तो सब कुछ बढ़िया दिख ही रहा है। माइलेज की मैं बात करूँ सिर्फ 45 के आसपास का इसका माइलेज निकल के आने वाला है। प्राइसिंग की मैं बात करूँ तो लगभग ये 145 से लेकर के 150। तो अगर hornet 2.0 के इंजन पे आई तो लगभग hornet से 15,000 ज़्यादा महंगी होगी, 15 से 20,000 रुपये ज़्यादा महंगी होगी, because shock up थोड़े से बड़े हो जाएंगे, ट्रैवल ज़्यादा बढ़ जाएगा उनका, बाकी थोड़ा सा फेयरिंग ऐड हो जाएगा, ट्यूनिंग चेंज हो जाएगी। सो अगर ये हॉर्नेट का इंजन शेयर करता है तो 5 स्पीड गियर के साथ ही आने वाला है। मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग पैकेज हो जाएगा कि क्योंकि 200 सीसी में अभी तक कोई प्रॉपर टूरिंग बाइक नहीं है। आ, जो प्रॉपर टूरिंग बाइक है वो है एडवेंचर 250 और 250 इतनी चली नहीं। अपाचे आर आर थ्री टेन के साथ जो इंजन शेयर करती है, B M W three ten G S बहुत ज़्यादा महंगी हो जाती है क्योंकि उसका बी एम डब्ल्यू लेने का जो सर्विसिंग है वो थोड़ी सी महंगी है, पार्ट्स की क्वालिटी बहुत हाई है तो बहुत ज़्यादा प्राइस ही है। और मैं बात करूँ उसका डायरेक्ट एडवेंचर 390 आती है, टूरिंग की मैं बात कर रहा हूँ। ऑफ रोडर के हिसाब से तो आपको हिमालयन मिल जाएगी, हिमालयन टूरिंग के लिए भी काफ़ी अच्छी, लेकिन वही है ट्यूबलेस टायर नहीं है, अगर गलती से पंचर हो गई तो बहुत प्रॉब्लम होती है। और रॉयल एनफील्ड है तो उसकी रिलायबिलिटी इश्यूज़ आ रहे हैं। आ, मेरे काफ़ी फ्रेंड्स के पास ओन है, तो मैं सोच रहा हूँ कि एन एक्स टू हंड्रेड ले लेते हैं, आ, थोड़ी सी टूरिंग भी अच्छी हो जाएगी, माइलेज भी अच्छा निकल के आ जाएगा, और ऊपर से हम होंडा के थोड़े से ट्रस्टवर्ती ब्रांड लगता है हमें, तो हम होंडा के पास थोड़ा भरोसा कर सकते हैं, अपना पैसा सही जगह पे लगा सकते हैं। तो अगर आप लोग भी ऐसा कुछ सोच रहे हैं या फिर अगर आप लोगों को भी उस बाइक से रिलेटेड कुछ वीडियोस चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपका एक सेकंड ओपिनियन ले पाऊँ। सो बस इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर ये वीडियो आप पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर बताइए मुझे। सो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियोस डालूँ आप उन्हें ज़रूर देख पाएँ। और अगर वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ ये वीडियो उन लोगों को शेयर करिए जो होंडा की गाड़ियाँ ओन करते हैं, ताकि वो लोग मुझे अपना एक ओपिनियन बता पाएँ कि एन एक्स टू हंड्रेड कैसी होगी। इससे पहले मैंने एक पोल किया था जिसमें से 35 लोगों ने, सो 65% लोगों ने कहा था जी हाँ एन एक्स टू हंड्रेड काफ़ी इंटरेस्टिंग बाइक है, और 35 लोगों ने कहा था और 35% लोगों ने कहा था नहीं इतनी इंटरेस्टिंग नहीं है। तो मुझे वो पोल इतना क्लियरिटी नहीं दे पाया, तो मैंने सोचा उसके ऊपर एक अलग ही वीडियो बना लूँ। अगर आप लोग भी मेरी तरह इंटरेस्टेड हैं और अगर आप लोग भी उसके बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ तो इस वीडियो में नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग एन एक्स टू हंड्रेड के बारे में क्या सोचते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे। Thank you so much video देखने के लिए। बाय बाय, जय हिंद।